सो हेलो दोस्तों वेलकम तू मैं चैनल और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कॉड्रेटिक एक्वेशन का न्यू छैप्टर कॉड्रेटिक एक्वेशन अब आप नाम सुनते से इक्टम हैंगो जाओंगे यार यह चीज क्या है आपको तो पता एक्वेशन वो चीज होती है जो एक्वेशन के दोनों साइड लिखी रहती है अगर मैं आपको यहां पर बता दूँगा एक्स इस इक्वेशन बन गई तो एक्वेशन तो आपको क्लियर है लेकिन quadratic क्या होता है quadratic क्या होता है वो आज हम लोग समझेंगे तो quadratic क्या होता है अभी तक हम लोग ने पढ़ा था linear equation linear equation वो होता है जिसमें एक या दो जो भी variable होता है लेकिन उसके उपर power 1 होता है एक से जादा नहीं होता है जैसे आपका ये भी linear equation हो गया यहाँ पर एक variable x है उसके उपर power कुछ नहीं है मतलब 1 है लेकिन quantity equation वो equation होता है जिसमें variable तो होता है अभी जो quadratic equation की बात करें उसमें variable एक ही होगा लेकिन उसका maximum power 2 होगा सबसे ज़्यादा power 2 होगा उससे ज़्यादा नहीं होगा ऐसी equation को हम लोग कहेंगे quadratic equation मैं आपको उसका general equation बदाजता हूँ quadratic equation कैसे लिखते है ax square plus bx plus c equal to 0 sorry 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 मैं गलती से हो दिया हूँ तो देखो ax square plus bx plus c equal to 0 यह है general equation किसका quadratic equation का अब आप देख रहोंगे कि यार यह कौन सी बला है यह क्या चीज है आप समझ में नहीं आ रहा है मैं आपको समझाता हूँ इसमें a, b, c कुछ नहीं है constant number है a, b, c जो आपका यह है यह सिर्फ number है जिसको बोलेंगे constant मतलब a, b, c की जगा पे कुछ भी आ सकता 1, 2, 3, 4 कुछ भी आ सकता तो उसका हमारा कोई लेना देना नहीं है मतलब ओ इतना hard topic नहीं है वहाँ पे आप कोई भी number दाल सकते हो mean आपका variable है variable किसको बोलेंगे यह जो x है variable किसको बोलेंगे जो x है x किस जगा पे y आ सकता m आ सकता है ना सकता लेकिन variable क्यों कहते है क्योंकि इसकी value change होती रहती है इसकी value क्या होती रहती है change मतलब vary होते रहती है इसलिए इसको हम लोग लिखते है variable ठीक है तो variable हमारा यहाँ पर क्या है x कितने variable है यहाँ पर एक variable है सिर्फ x variable है वो दो जगा लिखा है लेकिन variable कितने है एक variable है लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोंगे तो variable के उपर यह power 1 है यह 2 है ठीक है जिसके उपर कुछ भी power नहीं रहता मतलब 1 रहता और यहाँ पर x के उपर क्या power है 2 simple topic है कि आपका जो variable है variable का maximum power 2 होना चाहिए 2 से जादा नहीं होना चाहिए और एक और चीज़ इस equation में एक ही value 0 नहीं होना चाहिए एक ही value 0 नहीं होना चाहिए मैं example की तोर पर बता देता हूँ मान लो यह तुम्हारा coordinate equation ने 2x square plus 3x plus 5 यह आपका क्या है quadratic equation क्यों क्यों कि यहाँ पर variable क्या है x है और उसका maximum power 2 है सबसे बड़ा power 2 है उससे जादा बड़ा power नहीं है तो इसको हम लोग बोलेंगे quadratic equation थीक है अब मैंने जिसे बुला कि a की value 0 नहीं होना चाहिए मान लो अगर यहाँ पर value 0 हो जाती है यह a है ना यह a की जगह पर आया यह b की जगह पर आया यह 5c की जगह पर आया अगर a की value 0 हो जाती है चोंके नहीं होना चाहिए तो x की यहाँ पर 0 x square हो जाएंगा और यह 3x plus 5 equal to 0 देखो इस तरह से equation हो जाएंगा और अगर यहाँ पे 0 हो गया इसका मतलब यह पूरा term क्या हो गया 0 मतलब x square आपका 0 हो गया तो यहाँ पर कोई value नहीं बचेंगी तो आपकी equation रहेंगी 3x plus 5 equal to 0 इसका मतलब यह equation ऐसी equation बन गई जिसमें variable का power सबसे जादा power 1 है 2 वाला power तो 0 हो गया ना जब 2 वाला power ही नहीं है तो इसको quantity equation कैसे कहेंगे इसलिए बोल रहा हूँ कि a की value 0 नहीं होना चाहिए क्योंकि a की value 0 होगी तो x square चला जाएंगा x square जाना ही नहीं चीए x variable है तो उसके उपर maximum power 2 होना चीए उससे कम नहीं होना चीए उससे जादा नहीं होना चीए यहाँ पर variable यहाँ पर कहां पर है यह है और उसके पर power 1 है कितना होना चीए मैंने बोला coordinate के लिए 2 तो यहाँ पर 1 है इसलिए इसको हम लोग coordinate equation नहीं कहेंगे यह तो आपके linear equation हो गई X का maximum power जहाँ 1 होता है वो linear equation हो गई coordinate equation में maximum power कितना होता है 2 होता है तो समझ में आया आपको B और C आपका यहाँ पर 0 हो सकता है अभी आप देगो समझ लो यह term 0 हो गया तो आपको ऐसा लिए 2X square plus 5 equal to 0 कि पर बीच वाला term तो 0 हो गया तो यह coordinate equation है या नहीं है इस equation का जो variable है उसका maximum power कितना है 2 है उसका maximum power कितना है 2 है तो maximum power जब 2 आ रहा है तो coordinate equation रहेंगा बाकी चीजों से हमें लेना देना नहीं है ठीए अगर 5 वाला 0 हो गया बाकी रहा और 5 वाला 0 हो गया 2X square plus 3X equal to 0 यह वाली equation देखो इसमें 5 वाला 0 हो गया यह यहां पर 0 आ गया तो अब coordinate equation रहेंगा यह नहीं रहेंगा आप देखो ना variable का आए यह है इसका power 1 है इसका power 2 है maximum power कितना है 2 वो है ना तो यह quantity equation रहेंगा सबसे बड़ा power X का 2 है अगर तो वो quantity equation रहेंगा मतलब ये भी quadratic equation रहेंगा और इससे पहले जो मैंने लिखा था 2x2 plus 3x equal to 0 ये भी quadratic equation रहेंगा लेकिन जहां पर ये पहला ही 0 आ जा रहेंगा तो वो quadratic equation नहीं रहेंगा मतलब x2 वाला 0 नहीं आना चीए x2 का coefficient 0 नहीं आना चीए a0 नहीं आना चीए तो उसको quadratic equation नहीं कहेंगे बाकि ये quadratic equation रहेंगा एक और चीज़ अगर ये चीज़ ऐसा हो गया 2x2 equal to 0 मतलब ये दोनों 0 हो गया तब भी ये quadratic equation कहलाएंगा क्योंकि इस equation में variable x है और उसकी power maximum क्या है 2 है maximum क्या है 2 है समझ में आ रहा है हाँ तो एक और example देकर आपको बताता हूँ एक example देकर आपको बताता हूँ मान लो एक equation आपके पास 3x3 plus 5x2 is equal to 6x अब मुझे बताओ ये quadratic equation है या नहीं है सबसे पहले आप देखो की equation है क्या जी हाँ equal to क्या दोनों तरफ कुछ ना कुछ लिगा है मतलब equation है अब आप देखो यहाँ पर variable का है ये है ये है ये variable पर सबसे बड़ा power क्या है 3 है तो ये quadratic equation नहीं हो सकता है क्योंकि variable का सबसे बड़ा power कितना होना चीए 2 होना चीए समझ में आ रहा है तो इस चीज़ को हम लोग कहेंगे quadratic equation